नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है Course A 80 Marks 2023-24 ninth class के लिए Samplepaper. जी हाँ, आज इस वीडियो में आपको 80 मार्क्स के पेपर का हम एक ब्लूप्रिंट देने जा रहे हैं, जिसके साथ-साथ मैं आपको आंसर्स भी बताती चली जाऊंगी। चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले सामान्य निर्देश। इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं, खंड अ और ब। खंड अ में वस्तुपरक बहुविकल्पी यानी कि MCQs और खंड ब में सब्जेक्टिव यानी कि वस्तुनिष्ठ वर्णनात्मक प्रश्न दिए गए हैं। दूसरा, प्रश्न पत्र के दोनों खंडों में प्रश्नों की संख्या है 17 और दोनों खंडों के प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। तीसरा, यथासंभव सभी प्रश्नों के उत्तर क्रमानुसार लिखिए। नेक्स्ट, खंड अ में कुल 10 प्रश्न हैं जिनमें उप प्रश्नों की संख्या है 44। दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए 40 यानी कि 40 उप प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। खंड ब में कुल 7 प्रश्न हैं, सभी प्रश्नों के साथ उनके आंतरिक विकल्प भी दिए गए हैं। निर्देशानुसार विकल्प का ध्यान रखते हुए सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो खंड अ में बहुविकल्पी और वस्तुपरक प्रश्न 40 अंक का तो आपका खंड अ है और 40 अंक का खंड ब। अब खंड अ में पहला प्रश्न आपके सामने आएगा। गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उस पर आधारित प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनकर लिखना है। अभी आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा इस गद्यांश को, मैं आपको क्वेश्चंस पढ़ के बता रही हूँ। हिंदी साहित्य के इतिहास में भक्ति काल को स्वर्ण युग क्यों माना जाता है? ऑप्शन है, उस काल में देश में सोना बहुत था, सोने का व्यापार उस काल में सबसे अधिक होता था, कवियों ने धन संपत्ति वाले राजाओं की प्रशंसा में काव्य लिखा, श्रेष्ठतम भक्ति साहित्य की रचना हुई और उच्चतम कोटि के भक्तों का जन्म हुआ। तो D option is the right option. Okay, आराध्य कौन होता है? C option is the right option, जिसकी आराधना की जाती है। ओके, नेक्स्ट ग, कथन ए और कारण आर को पढ़कर उपयुक्त विकल्प चुनना है आपको। कथन ए, सूरदास की कविता में जो नीरसता है अन्य किसी कवि की कविता में नहीं है। कारण आर, उनकी कविता से अलौकिक रस की प्रतीति होने लगती है। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही रहेगा कि कथन ए तो बिल्कुल गलत है और कारण आर जो है वो सही है। ओके स्टूडेंट्स, फोर्थ, सूरदास को किससे दीक्षा प्राप्त हुई थी? तो सूरदास को ऑप्शन नंबर 3 महाप्रभु वल्लभाचार्य जी से दीक्षा प्राप्त हुई थी। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट, ऑप्शन सी 3 सही है।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा गुण सूरदास की कविता में नहीं है? तो बी ऑप्शन आपका सही रहेगा और वो है वीरता का गुण। ओके, क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाइए। अब गद्यांश के बाद काव्यांश का आपको प्रश्न दिया जाएगा। पांच नंबर का गद्यांश था, पांच का ही काव्यांश है। कवि ने मंदिर की संज्ञा किसे दी है? भारतीयों को, भारत भूमि को, रक्षकों को या संसार को? तो ऑप्शन है भारत भूमि को। ओके, हलधारी शब्द, बी ऑप्शन आपका सही था, हल भारत भूमि। हलधारी शब्द किसकी ओर संकेत कर रहा है? तो D option is the right option, किसान की ओर। ओके, भारतवासियों के लिए क्या पूजनीय है बच्चों? बी ऑप्शन, भारत भूमि। नेक्स्ट, कथन ए और कारण आर पर विचार करते हुए सही विकल्प आपको चुनना है। कथन ए में कहा है गरीब मजदूर का रक्त गारे के रूप में महलों के निर्माण में लगा हुआ है, और कारण आर है महलों के निर्माण में मजदूरों का पसीना बहा है। तो आपका सी ऑप्शन सही है, कथन ए व आर सही है और कथन ए आर की सही व्याख्या है। नेक्स्ट, किस शुभ आशा के सहारे यह प्रश्न पूछकर कवि क्या कहना चाहते हैं? तो A option is the right option, ये किस यह किस शुभ इच्छा के लिए इतनी मेहनत कर रहा है। थर्ड क्वेश्चन, उपसर्ग पे आधारित अवशेष में प्रयुक्त मूल शब्द क्या है? मूल शब्द, मेन वर्ड, तो आंसर आपका बी है शेष। ओके, अंतरजातीय में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? A option is the right option, अंतर, हलंत वाला। ओके, उन उपसर्ग का अर्थ बताना है, D option is the right option, एक कम, उनतीस लिखते हैं ना हम, एक कम, ठीक है, तीस से एक कम उनतीस। आगे है, निम्नलिखित में उर्दू फारसी भाषा का उपसर्ग पहचान कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक सही विकल्प आपको चुनना है। एन वक्त, अनमोल, अनहोनी और बिला वजह। उर्दू फारसी भाषा का उपसर्ग आपका रहेगा डी ऑप्शन, एक और चार सही है। <coughs> नेक्स्ट, कॉलम एक को कॉलम दो से सुमेलित करना है और सही विकल्प का आपको चयन करना है, जिसमें शाप, शाप को मिलाएंगे हम थर्ड से, अभिशाप, प्राचीन को मिलाएंगे अति से, कीर्ति को मिलाएंगे अप से। तो D option is the right option. Question number four, निर्देशानुसार प्रत्यय पर आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर आपको देने हैं बेटा। दयालु शब्द में से प्रत्यय छांट कर लिखना है, तो C option is the right option, आलू। ओके, बच्चे अक्सर बी ऑप्शन पर टिक करते हैं, but C is the right option. निम्नलिखित में से तद्वित प्रत्यय वाला शब्द कौन सा है बच्चों? बेटियां, तद्वित प्रत्यय। ओके, जो प्रत्यय क्रिया के धातु रूपों को छोड़कर अनेक शब्दों से संज्ञा, विशेषण, सर्वनाम आदि के साथ लगकर नए शब्द बनाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? डी ऑप्शन, तद्वित प्रत्यय। ओके, प्रत्यय मूल रूप से क्या होते हैं?
शब्द, शब्दांश, पद या पद्यांश। तो आपका ऑप्शन रहेगा सी, अगले पेज पर दो सही है, यानी कि शब्दांश होते हैं ये। ओके, अगले पेज पर आपको दिया है एक और तीन सही है, एक और दो सही, दो सही है, सी है दो सही है, यही आपका राइट ऑप्शन है सी। तीन और चार सही है, डी ऑप्शन है आपका, but answer is C option. Column एक को कॉलम दो से सुमेलित कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इस हिसाब से बंदरिया, बंदर को ईया से मिलाएंगे तो बंदरिया बन जाएगा। सुनार को आइन से मिलाए, सॉरी, सुनार को इन से मिलाएंगे तो सुनारिन बन जाएगा, पंडित को आइन से मिलाएंगे तो पंडिताइन बन जाएगा। तो आपका B option is the right option, B. Okay, प्रश्न संख्या पांच, निर्देशानुसार अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद पे आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर आपको देने हैं। मैं कल मुंबई गया था, वाक्य का भेद बताना है आपको। तो सरल संयुक्त तो आपके रचना के आधार पे है, हमें तो अर्थ के आधार पे बताने हैं, तो विधानवाचक वाक्य आपका सही ऑप्शन है सी। बुद्धिमान व्यक्ति झगड़ा नहीं करते, अर्थ के आधार पे वाक्य का भेद बताना है आपको, बी ऑप्शन, निषेधवाचक वाक्य। संदेहवाचक वाक्य का उदाहरण बताना है, ए ऑप्शन, शायद मंत्री जी आ गए हैं। निम्नलिखित वाक्यों में आज्ञार्थक वाक्य पहचान कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक सही विकल्प पहचानिए। ये पत्र वहां पहुंच जाना है, यह पत्र वहां पहुंचा है, यह पत्र वहां पहुंचाना है, यह पत्र वहां पहुंचाओ। तो डी ऑप्शन तीन और चार सही है। ओके, कॉलम एक को कॉलम दो से सुमेलित करना है, सही विकल्प का चयन करना है। वाह, तुमने तो कमाल कर दिया, विस्मयादिबोधक। कामनी को दिल्ली नहीं आना, निषेधवाचक। क्या तुम अब गुड़गांव जाओगे, प्रश्नवाचक। इस हिसाब से बी ऑप्शन सही बैठता है आपका, बी ऑप्शन पर टिक कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निर्देशानुसार अलंकार पे आधारित पांच बहुविकल्पीय प्रश्नों में से किन्हीं चार के उत्तर आपको देने हैं, चार नंबर का। ओके, पांच में से चार करने हैं। पीपर पात सरिस मंडोला, सरिस लग गया, उपमा अलंकार है, D option is the right option. कानन कठिन भयंकर भारी, अनुप्रास अलंकार है। ओके, क वर्ण की आवृत्ति और भ वर्ण की आवृत्ति हो रही है। ग ऑप्शन निम्नलिखित में यमक अलंकार कौन सा? B option is the right option. ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहन वाली, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहती है, B option is the right option. Next question, कथन पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। तो आपका सही विकल्प है कि बी ऑप्शन, शब्दालंकार में अनुप्रास और यमक आते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉलम एक को कॉलम दो से सुमेलित कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। कॉलम एक को कॉलम दो से सुमेलित कीजिए।
मेरी बर्छी ने बर छीने हैं खलन के, तो आपका अलंकार कौन सा होगा यहाँ पे? यमक। वह दीप शिखा सी, सी लगा हुआ है उपमा, रावणु रथी वीरथी रघुवीरा, ये अनुप्रास। तो इस हिसाब से B for bat, B option is the right option. ठीक है, निम्नलिखित पठित गद्यांश पर आधारित बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखने हैं। ठीक है, दो बैलों की कथा पाठ से ये आपका लिया गया है गद्यांश। इसके आधार पे पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, गधे में ऋषि मुनियों का कौन सा गुण पाया जाता है? क्योंकि टेन परसेंट आपको यूटी वन का भी लेना था और यूटी वन में दो बैलों की कथा थी, तो हमें ये पाठ इस एग्जाम में लेना था। गधे में ऋषि, अब जब आपको दूसरा Samplepaper मैं दूंगी, उस Samplepaper में आपको पूरा का पूरा जो फाइनल टर्म में आपको पेपर आना है वो वाला Samplepaper आपको प्रोवाइड किया जाएगा विद आंसर की। ओके, अभी ये वाला Samplepaper देखिए, समझिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और पेपर देके आइए अच्छे से। गधे में ऋषि मुनियों का कौन सा गुण पाया जाता है? तो आगे ऑप्शंस दे रखी हैं आपको, योग साधना का, परोपकार का, विद्वता का, सुख दुख में समान भाव से रहने का। तो आपका D option is the right option. सद्गुण शब्द में उपसर्ग है, बी ऑप्शन सत। ओके, इस गद्यांश में गधे के चेहरे पर कैसा भाव छाया रहता है? सी ऑप्शन स्थायी भाव। स्थायी विषाद का क्या अभिप्राय है? ए ऑप्शन चेहरे पर हमेशा उदासी रहना। किसी व्यक्ति को गधा कहने के पीछे कौन सा भाव नहीं होता है? A option, sorry C option है आपका, नहीं सॉरी ए ऑप्शन है बुद्धिमानी का। ओके, सहनशीलता का नहीं, ए ऑप्शन बुद्धिमानी का भाव नहीं होता किसी व्यक्ति को गधा कहने के पीछे। क्षितिज के गद्य पाठों के आधार पर निम्नलिखित दो बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर एट, दो नंबर के, ठीक है। तो पाठ्य पुस्तक में संकलित पाठ ल्हासा की ओर में नेपाल तिब्बत मार्ग भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण था? D option is the right option, Bharat की वस्तुएं इसी मार्ग से तिब्बत जाती थी। सांस्कृतिक उपनिवेश का क्या आशय है? अक्सर बच्चे इसका आंसर रॉन्ग ही करके आते हैं, बट इसका आंसर ए ऑप्शन है। लंबी अवधि तक विजेता देश की संस्कृति को अपनाना वो होता है सांस्कृतिक उपनिवेश। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित पठित पद्यांश पर आधारित बहुविकल्पीय प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखने हैं आपको। मनुष्य किस प्रकार अहंकारी हो जाता है? खा खाकर कुछ पाएगा नहीं, ना खाकर बनेगा अहंकारी, सम खा तभी होगा संभावी, खुलेगी सांकल बंद द्वार की। आपको पता ही है, आपके ललित पाठ में से ये लिया गया है। तो मनुष्य किस प्रकार अहंकारी हो जाता है बच्चों? ए ऑप्शन, संसारिक भोगों को त्याग कर। वो कहता है ना मैंने तो व्रत रखा हुआ है, खाता रहता है सारा दिन, लेकिन कहता है मैंने व्रत रखा हुआ है, अहंकारी बन जाता है वो। समभावी का अर्थ क्या है? डी ऑप्शन, समान भाव रखने वाला। खा खाकर में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, बी ऑप्शन पर टिक करेंगे। एक्चुअली ये पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार था, लेकिन आपको पुनरुक्ति प्रकाश करवाया नहीं गया था, तो आपको जितने अलंकार करवाए थे उसके अकॉर्डिंग अनुप्रास अलंकार इज द राइट ऑप्शन. प्रभु मिलन में क्या बाधा है? नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> तो प्रभु मिलन में बाधा है बी ऑप्शन, भोग विलास। ओके, कवित्री के अनुसार प्रभु प्राप्ति का मार्ग क्या है? प्रभु प्राप्ति का मार्ग सी ऑप्शन, त्याग पूर्वक भोग करना। प्रश्न संख्या दस, पाठ्यपुस्तक में निर्धारित कविताओं के आधार पर निम्नलिखित दो प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर आपको लिखने हैं। कबीर की रचनाएं संग्रहित हैं, तो किस पे? अक्सर बच्चे कबीर दोहावली में टिक करते हैं क्योंकि दोहे पढ़ते हैं। नहीं बेटा, इसका आंसर है कबीर ग्रंथावली में, B option is the right option. Raskhan कवि की काव्य रचना का मुख्य विषय क्या है? बी ऑप्शन, कृष्ण महिमा और उनकी लीलाओं का वर्णन। नेक्स्ट, खंड ब वर्णात्मक प्रश्न है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, दड़ियल आदमी कौन था? दो बैलों की कथा में से दड़ियल आदमी कौन था? तो आप आंसर लिख सकते हैं, दड़ियल आदमी बदिक था, कसाई था, लाल आंखें थी और उग्र स्वभाव था उसका। दोनों मित्रों के कूल्हों में वो उंगली क्यों गोद रहा था? खरीदने के लिए उनको, ठीक है। नेक्स्ट, अपने शब्दों में 25 से 30 शब्दों में लिखना, मैंने हाईलाइट बिंदु आपको बता दिए हैं। लेखक ने सुमति के समक्ष क्या प्रस्ताव रखा और इस पर सुमति की क्या प्रतिक्रिया हुई? उन्होंने कहा था जिस गांव में ठहरना हो भले ही गंडे बांट दो, पर आसपास के गांव में गंडे मत बांटो क्योंकि टाइम लग जाएगा, लासा पहुंचकर मैं रुपए दूंगा। तो इस पर सुमति ने यह प्रस्ताव जो था वो स्वीकार कर लिया था, ठीक है। नेक्स्ट, उस समय के तिब्बत में हथियार का कानून ना रहने के कारण यात्रियों को किस प्रकार का भय बना रहता था? तो आपको पता ही है, हथियार का कानून ना होने के कारण लोग क्या करते थे? पिस्टल लेकर घूमा करते थे हाथों में। यात्रियों को अपने प्राणों का डर बना रहता था, धन लूटे जाने का डर बना रहता था। और ऐसा हमारे लेखक के साथ भी हुआ था। उन्होंने कुची कुची, है ना, ऐसे करके मुंह बनाया था भीख मांगने वाले जैसा, ताकि खुद को सेव कर सके। अमेरिका और यूरोप में आजकल क्या नया हो रहा है? मरने से पहले अंतिम संस्कार पे पैसे खर्च हो रहे हैं, विश्राम का प्रबंध किया जा रहा है, कब्र के पास फवारे, फूल, निरंतर संगीत चलाया चला जा रहा है। तो अमेरिका यूरोप में जो आज कंडीशन है वो कंडीशन भारत में भी आ सकती है, ठीक है। प्रश्न संख्या बारह, निर्धारित कविताओं के आधार पर निम्नलिखित चार प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लगभग 25 से 30 शब्दों में आपको लिखने हैं। ज्ञान की आंधी का क्या तात्पर्य है? तो आपको पता ही है, ज्ञान की आंधी का तात्पर्य ईश्वर का बोध होना, ओके। और इसका भक्तों के जीवन पे क्या प्रभाव पड़ता है? भक्त के जीवन के सारे भ्रम दूर हो जाते हैं, माया बंद कर नहीं रह पाती है, सारे उसके जीवन के विकार, बुरी भावनाएं खत्म हो जाती हैं, भक्ति आ जाती है, प्रेम की वर्षा हो जाती है। इस प्रकार अपने शब्दों में लिखेंगे आप। संसार को स्वान रूप क्यों कहा गया? क्योंकि संसार की तुलना कुत्ते से की गई है। कुत्ता भी भौंकता रहता है, संसार भी भौंकता रहता है। तो साधक को ईश्वर की सच्ची साधना करते देखना और निंदा करना, इसलिए संसार को क्या कहा गया है? स्वान रूप, ठीक है। कवित्री कच्चे धागे की रस्सी किसे कह रही है?
तो कवित्री जो है जीवन जीने के साधन, निरंतर चलने वाली सांसों को जो कच्चे धागे के समान है उसे कच्चे धागे की रस्सी कह रही है। मैं मुख्य बिंदु बता रही हूँ, क्वेश्चन में लिखने वाले, पूरा क्वेश्चन आपको आंसर में लिखना है। ऑलरेडी मेरे चैनल पर सारे क्वेश्चन आंसर अपलोडेड हैं। class 9 की Playlist का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है। यहाँ हर चैप्टर का आपको माइंड मैप से लेकर जितने भी आपके पाठ्य पुस्तक के क्वेश्चन आंसर हैं, mcqs है, वो दे दिए गए हैं विद वर्कशीट। ओके स्टूडेंट्स, घबराने की ज़रूरत, घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। गोपियाँ किस प्रकार श्री कृष्ण के वश में हो जाती हैं? तो आपको पता ही है, रसखान के सवैये आपने पढ़ा है, मुरली की मधुर ध्वनि सुनकर, मनोहारी मुस्कान से प्रभावित होकर अपने आप को वो भूल जाती हैं और श्री कृष्ण के वश में हो जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 13, यानी कि कृतिका में से पूरक पाठ्य पुस्तक के पाठों पर आधारित निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो के उत्तर लगभग 50 से 60 शब्दों में आपको लिखने हैं। इस जल प्रलय में पाठ के आधार पर लेखक को बाढ़ के पुराने अनुभवों की याद कब आती है? किन्हीं दो अनुभवों का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो इसमें आपको दो अनुभव लिखने हैं, कोई 1967 का पटना शहर की बाढ़ लिख सकते हैं, 1947 की बाढ़ लिख सकते हैं या 1949 की बाढ़ लिख सकते हैं। कोई दो अनुभव लिखने हैं, आप अपने दो अनुभव लिख सकते हैं और पूरा पूरा पैराग्राफ लिखेंगे आप दो अनुभव का, ठीक है। एक एक दो दो लाइन ही लिखनी है आपको, नहीं तो नंबर नहीं मिलेंगे आपको। लेखिका की दादी के घर के माहौल का शब्द चित्र बताना है, तो बताइएगा। दादा अंग्रेज भक्त थे, सभी अपने ढंग से जीते थे इनके घर में, पर दादी लीक से हटके चलती थी। और दादी जो सिर्फ घर में बच्चों का जो देखरेख थी वो लेखिका की माई तो बिल्कुल ध्यान देती नहीं थी, तो घर के जितने भी मेंबर्स थे वो सब बच्चों के पालन पोषण में लगे रहते थे। लेखिका के पिता, ये आपको एक्सपैंड करना है क्वेश्चन का आंसर, ओके। लेखिका के पिता और बहन चित्रा के व्यक्तित्व पे प्रकाश डालना है, तो पिता के बारे में, लेखिका के पिता के बारे में ज़्यादा तो बताया नहीं है बुक में, सिर्फ उनकी आईसीएस की परीक्षा वाला पैराग्राफ बता देंगे। पिता योग्य युवक थे ये बता देंगे, उन्हें आईसीएस की परीक्षा में बैठने नहीं दिया गया था, क्यों? क्योंकि स्वतंत्रता सेनानी थे वो। बहन चित्रा के बारे में बताएंगे, दृढ़ संकल्प महिला थी, शादी के लिए इनकार कर दिया था जब लड़के ने, तो उसने ठान ली थी शादी करेगी तो इससे। और खुद के कम अंक उसके क्यों आते थे? शागिर्दों को पढ़ाती रहती थी, खुद के अंक कम आते थे, ठीक है। तो इस तरह पूरा ब्रीफ करते हुए चित्रा वाला जो पूरा पैराग्राफ है आपकी बुक में वो आपको पूरा का पूरा लिखना है, ओके। क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित तीन विषयों में से आपको किसी एक विषय पर 120 शब्दों में अनुच्छेद लिखना है। तो पहला तो आपने कबीर की साखियां शब्द पढ़ा ही हुआ है, मुझको कहाँ ढूंढे मैं तो तेरे पास में, तो शब्द में से आपको ये पूरा का पूरा पैराग्राफ जो है 120 शब्दों में 12 लाइनें बहुत आसानी से लिख सकते हैं। संकेत बिंदु नीचे दिए हुए हैं, पहले वास्तविक अर्थ बताएंगे, फिर बताएंगे ईश्वर है कहाँ, वन में, तीर्थ में, मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर में खोजते हैं इंसान, हर घट में विद्यमान है ईश्वर, केवल मन को शांत करके ईश्वर को पा सकते हैं, मन अशांत होगा तो ईश्वर नहीं मिलेगा। तो 12 लाइनें लिखना बच्चों के लिए बहुत ही आसान है। आगे मेरा प्रिय खेल है तो बच्चे लिख ही सकते हैं आसानी से। बढ़ती जनसंख्या, घटते साधन, आपका वैसे भी एसएसटी से रिलेटेड है तो बहुत अच्छा इससे आप यहाँ पर अनुच्छेद जो है वो लिख सकते हैं।
लेकिन याद रखिएगा, संकेत बिंदुओं की जो भी लाइंस लिखनी है, मतलब संकेत बिंदु का प्रयोग करते हुए एक एक वाक्य आपके अनुच्छेद में होना जरूर चाहिए, ताकि लगे नंबर देते हुए कि वाकई इस बच्चे ने हर संकेत बिंदु का प्रयोग किया है। उसके बाद आप जो भी उससे रिलेटेड वाक्य बनाते हैं वो अलग बात है, ठीक है। किसी एक विषय पर लगभग सौ शब्द, सौ शब्दों में पत्र लिखना है, चाहे प्रधानाचार्य को पत्र लिख लीजिए और चाहे आप छात्रवृत्ति के लिए प्रधानाचार्य को ये वाला पत्र लिख लीजिए, दोनों अभी औपचारिक ही दिए गए हैं, ठीक है। प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र लिखकर पुस्तकालय के लिए हिंदी की कुछ और पत्र पत्रिकाएं मंगवानी है, चाहे ये कीजिए चाहे स्कॉलरशिप के लिए। बच्चों को पता ही नहीं होता छात्रवृत्ति क्या होती है, अक्सर वो पूछते ही रहते हैं एग्जाम हॉल में। तो छात्रवृत्ति का मतलब होता है स्कॉलरशिप, ओके। प्रश्न संख्या सोलह, प्रधानाचार्य को कक्षा में किए गए अमानवीय व्यवहार के लिए क्षमा याचना हेतु अस्सी शब्दों में एक ईमेल लिखना है। तो आपको ईमेल लेखन की वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जिसमें बहुत सारे उदाहरण आपको दिए गए हैं और बहुत जल्द मैं आपको नए उदाहरण भी देने वाली हूँ। तब तक आप अपना फॉर्मेट ढंग से याद कर लीजिए और फॉर्मेट, नए फॉर्मेट के साथ भी मैं जल्दी ही आपके सामने प्रस्तुत होंगी। वैसे तो मैंने अपनी वीडियो में बता रखा है प्रेषक प्रेषित किस प्रकार से आपको लिखना है, तो आप अमानवीय व्यवहार के लिए क्षमा याचना हेतु एक ईमेल प्रधानाचार्य को लिखेंगे जिसमें आपने क्लास में अच्छा व्यवहार नहीं किया उसके लिए आपको लाइनें लिखनी है। तो प्रेषक से लेकर नीचे भवदीय तक अस्सी शब्द पूरे होने चाहिए, ओके, ज़्यादा एक्सटेंड नहीं करना पत्र की तरह। दूसरा, विद्यालय में योग शिक्षा का महत्व बताते हुए समाचार पत्र के संपादक को ईमेल लिखना है। तो कुछ करना ही नहीं है, बस पत्र की तरह आपको ईमेल लिख देना है, बस फॉर्मेट का ध्यान में रखना है, ओके। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भाई बहन के बीच एक मोबाइल को अपना बनाने के लिए साठ शब्दों में संवाद लिखना है। तो भाई बहन दो कॉलम आप बनाएंगे, कॉलम कह रही हूँ, दो, एक सबसे पहले भाई लिखेंगे फिर बहन लिखेंगे, दो के बीच में वार्तालाप चलेगी, तो भाई बहन भाई बहन ऐसे करते हुए एंड करेंगे आप। कुछ बच्चे क्या करते हैं, भाई बहन भाई बहन के बीच में पिताजी ऐड कर दिया या माताजी ऐड कर दिया, लेकिन संवाद इन दो के बीच में अगर चाहिए तो एंड भी भाई और बहन के बीच ही होना चाहिए आपका। ये नहीं कि एंड आप पिताजी से कर दो, कि भाई और पिता की बात से आप एंड कर दो, आपको इस प्रकार से एंड नहीं करना। मैंने नंबर नहीं देती हूँ बच्चों को, तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा। भाई और बहन के बीच में पूछा है तो एक तरफ भाई की वार्तालाप ऐसे करके और बहन ने आगे क्या आंसर दिया वो, तो इस तरह ही चलेगा एंड तक, ओके। जो भी बाकी मेंबर्स के बीच में बात हुई है उसको ब्रैकेट में रखते हुए लिखिए, लेकिन आंसर जो भाई और बहन के बीच में हुआ है वो एंड तक भाई और बहन ही रहेगा। अथवा सब्जी विक्रेता और महिला खरीदार के बीच में होने वाली बातचीत को आपको साठ शब्दों में संवाद के रूप में लिखना है। बस हो गया आपका पेपर फिनिश और आ गए आपके एटी में से एटी। एटी लेना आसान तो नहीं होता है क्योंकि आप मिस्टेक्स बहुत करते हैं, प्रारूप को ध्यान में नहीं रखते हैं, लेकिन इन चीज़ों को अवॉइड कीजिए। अगले Sample Paper के साथ मैं जल्दी ही आपको मिलती हूँ। टिल then अपनी प्रैक्टिस जारी रखिए, चैनल पर बने रहिए। किसी भी तरह की कोई डिमांड हो तो बता दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इस Sample Paper को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Good bye students.